हेलो स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सभी मैं उनती मैं आज मैं लेके आई हूं क्लॉक एपसोड नंबर सेकेंड इसमें आपको कहा गिया है फ़स्ट प्रेस्ट में कि एक बचकर पांच मिनेट पर सुईयों के बीच कोड क्या होगा तो अभी तक तो हम इसको निकालने के लिए एक पॉर्मूला यूज कर रहे थे आर्च इंटू 30 माइनस मिनट इंटू 11 अपॉन 2 एंगल निकालने के लिए यह हमारा पॉर्मूला यूज हो रहा था लेकिन अब हमें एक ट्रिक लगाएंगे इसमें एक नोट आप नोट कर लीजिए इसके लिए आपको नोट डालना है इसमें कहा गिया है कि यदि रेशियू 1 रेशियू 5 या 1 रेशियू 6 होगा तो मिनट का आधा आंसर होगा यानि कि अगर हमको कोई टाइम दिया जाए और इसमें अगर रेशियू 1 रेशियू 5 बन रहा हो तो इसमें मिनट का आधा हमारा अंसर हो जाएगा तो इसको हम एक एक ग्जांपल के माध्यम से समझते हैं जैसे मानली जी सेकेंड टोश्चन में आपसे कहा गया है चलिए फर्स्ट वाला ही पहले हम सॉल करते हैं इसमें कहा गया तो एक बचकर पांच मिनट तो हमसे प्रश्चन में क्या कहा गया है एक बचकर पांच मिनट तो इसको हम लिख सकते हैं ना 1 रेशियू 5 जब 1 ratio इसको 5 लिखेंगे या इसको लिखें 1 ratio 5 तो हमें पता है minute का आधा अंसर होगा यानि कि minute हमारा कितना दिया है 5 minute हमसे प्रश्च में कहा गया है तो 5 का आधा कितना हो जागा 5 upon 2 is equal to 2.5 यानि कि angle हमारा कितना बनना होगा 2.5 degree का बन रहा होगा अब next question देखिए इसमें तो हमारा दिया था 5 minute तो हमने इसको लिख दिया अब second question में हमसे कहा गया है 3 बचकर 15 minutes पर प्रश्यों के बीच code क्या होगा अब हमें 3 बचकर 15 मिनट पर सुईयों के बीच code बताना है तो सुईयों के बीच हम code कैसे बताएंगे तो इसको हम लिख सकते हैं न 3 ratio 15 यभी पर 1 जय 3, 3 5 जय 15 इसको हम 1 ratio 5 में ले लेंगे जब 1 ratio 5 में हमारा आ जाएगा तो हमने अभी आपको क्या trick बताई है तो मैंने आपको अभी trick बताई ना कि इसमें क्या करते है जो minute का आधा होता है प्रश्ण में minute कितना दिया गया है हमें 15 दिया गया है ये हमारा 1 ratio 5 बन गया तो 15 upon 2 is equal to 7.5 degree अब हमें चेक करना है कि ये चीज सही है या नहीं तो हम क्या करते हैं इसको जो अभी मैंने basic formula बताया था उससे हम चेक कर लेते हैं तो उससे हम जब चेक करेंगे तो इसको हम लिखेंगे 3 into 30 minus 15 into 11 upon 2 तो हमें पता है ये कितनी value आजाएगी ये 90 minus जब इसकी multiply कराएंगे तो 165 upon 2 तो अब हम क्या कर सकते हैं 2 की 90 से multiply करा दे यानि कि 180 minus 165 पूरे के upon 2 जब इसको subtract करेंगे तो हमारी value आजाएगी 15 upon 2 यानि कि 15 को 2 से divide करने पर 7.5 degree आजाएगा यानि कि जो हमने इस trick से formula निकाला ना इस note से कि कहा गया ratio 1 ratio 5 या 1 ratio 6 होगा तो minute का अधा answer हो जाएगा तो ये follow कर रहा है अब हम क्या करते हैं अब हम चलते हैं अपने next question question number third जो कि आपकी screen पर है third number question आपकी screen पर है इसमें कहा गया 10 बचकर 50 minute पर code क्या होगा तो हमें बताना है 10 बचकर 50 minute तो हम इसको लिख सकते हैं 10 ratio 50 हमें पता है 10 1 जा 10 10 5 जा 50 यानि कि इसको भी हम लिख सकते हैं 1 ratio 5 अब हमारा ये 1 ratio 5 की ratio में आ गया है तो हमें क्या बताया था कि minute का आधा answer होगा हमारे पास minute कितना दिया गया 50 तो 50 को हम 2 से divide कर दें तो हमारा आ जाएगा 2 2 जा 4 2 5 जा 10 यानि कि 25 degree यानि कि हमारा जब 10 बचकर 50 minute हुआ होगा तो code 25 degree का बनेगा दोनस्वियों के बेच हब हम आते हैं next question question number 4 में कहा गया है 9 बचकर 45 minute पर code क्या होगा तो हमें 9 बचकर 45 minute पर code बताना है तो हम लिखेंगे 9 ratio 45 9 बचकर 9, 9 5 जा 45 यानि कि ये भी आ गया हमारा 1 ratio 5 अब 1 ratio 5 आ गया है तो minute हमारा कितना दिया है 45 इसको हम 2 से divide कर दें तो हमारी value आ जाएगी 22 जा 4 22 जा 4, 25 जा 10 यानि कि 22.5 degree ये हमारा answer हो गया अब हम आते है next question question number 7 जिसमें question number 5 जिसमें कहा गया है 7 बचकर 35 मिनट पर code क्या होगा तो 7 बचकर 35 मिनट पर code बताने के लिए हम इसको क्या कर सकते हैं इसको लिख सकते हैं 7 ratio 35 7 बचकर 7, 7 बचकर 5 जा 35 यानि कि 1 ratio 5 तो इसमें हमारा minute कितना दिया गया है 35 यानि कि 35 upon 2 is equal to 2 1 जा 2 27 जा 14, 25 जा 10 यानि कि 17.5 डिग्री जब 7 बचकर 35 मिनट होगा तो घड़ी की दोनों सुईयों के बीच code 7.5 डिग्री का बनेगा तो ये थे हमारे 1 ratio 5 वाले question अब हम आते हैं क्योंकि मैंने आपको 2 trick बताई है इसमें कहा गया है 1 ratio 5 and 1 ratio 6 अब हम करेंगे जिसमें 1 ratio 6 बनना होगा उस टाइब के question तो 1 ratio 6 वाला first question आपकी screen पर है जो की question number 6 है तो हम देख रहे हैं कि 6 number question कहा गया है 4 बचकर 24 मिनट पर code क्या होगा मैं 4 बचकर 24 मिनट पर code बताना है तो 4 बचकर 24 मिनट पर code बताने के लिए हमें क्या करना है तो हम इसको लिख सकते है 4 ratio 24 जो हम इसको लिखेंगे 4 ratio 24 तो हमें पता है 4 1 जा 4, 4 6 है 24 यानि कि हमारा यह वन गया 1 ratio 6 और मैंने बताया था अगर 1 ratio 6 भी होगा तो भी आपका मिनट का आदा अंसर होगा हमारे पास है कितना 24 minute to 24 upon 2 12 degree का बनेगा अब हम आते है question number 7 जिसमें कहा गया है 9 बचकर 4 1 minute पर कोड क्या होगा तो 9 बचकर 4 1 minute पर हमसे कोड पूछा गया है तो हमें क्या करना है तो 9 बचकर 4 1 minute पर क्या करेंगे 9 ratio 54 9 बचकर 9 9 6 जा 54 यानि कि 1 ratio 6 बन गया अब हमने बताया था इसमें minute का आधा answer यानि कि 54 upon 2 is equal to 244 27 जा 14 यानि कि 27 डिग्री आपका आ जाएगा अब इसको हम एक बार चेक कर लेते हैं अपने basic formula से इसमें क्या था 9 into 30 minus 54 into 11 upon 2 तो हमें पता है 224 27 जा 14 यानि कि 9 3 जा 270 20 minus 27 की जा हम 11 से multiply कराएंगे तो हमारी value आ जाएगी 2 इसको हम चेक कर लेते हैं कितनी value multiply कराने पर आएगी तो 7 बंज़ा 7, 2 बंज़ा 2 यानि कि अब ये value आ जाएगी 7 बंज़ा 7, 2 बंज़ा 2 तो आ गई 7 297 यानि कि हमारी value आ रहे ही 297 तो हम इसको subtract कर दे तो हमारी value आ जाएगी 27 यानि कि ये हमारा answer हो जाएगा 27 डिग्री जब 9 बचकर 14 मिनट हुआ होगा तो code 27 डिग्री का बनेगा यानि कि ये right answer है अब हम आते हैं question number 8 जो कि आपकी screen पर इसमें कहा गया 5 बचकर 30 मिनट पर code क्या होगा तो हमें 5 बचकर 30 मिनट पर code बताना है तो हम इसको भी लिखेंगे 5 ratio 30 यानि कि 5 बचकर 30 मिनट हुआ होगा तो code 15 डिग्री का बनेगा अब हम आते है question number 9 जो कि आपकी screen पर है तो इसमें कहा गया है 10 बचकर 60 मिनट पर दोनों सुईयों के बीच code क्या होगा तो इसको लिख सकते है 10 ratio 60 जब 10 ratio 60 लिखेंगे 10 1 जा 10 10 6 जा 60 यानि कि 1 ratio 6 जब ये 1 ratio 6 जब ये 1 ratio 6 आ गया तो अब हमें पता है मिनट का आधा answer हमारा मिनट दिया है 60.2 जब 10 बचकर 60 मिनट होगा तो दोनों सुईयों के बीच code 30 डिग्री का बनेगा अब ये question है इस series का last question 10 number इसमें कहा गया 6 बचकर 30 मिनट पर दोनों सुईयों के बीच code बताना है तो इसको भी हम लिख सकते हैं लेकिन ये तो हमारे 1 ratio 6 के question तो यहाँ पे रापका होगा 5 बचकर 30 मिनट पर दोनों सुईयों के बीच code तब ही हम निकाल सकते हैं तो यह हो गया 5 बचकर 30 मिनट पर दोनों सुईयों के बीच code यानि कि 5 बचकर 5, 5, 6, 30 यह आपका आगया 1 ratio 6 अब मिनट कितना दिया है 30 तो यानि कि 30 upon 2 is equal to 15 हमारा 15 डिग्री आंसर आ गया यानि कि जब घड़ी में 5 बचकर 30 मिनट हुआ होगा तो दोनों सुईयों के बीच code 15 डिग्री का बनेगा अब हम आते हैं अपने new pattern पर जिसमें आपको अभी तक मैंने आपको एक trick बताई थी एक note लिखवाया था जिसमें आपको दिया था 1 ratio 5 और 1 ratio 6 अब हम पढ़ेंगे इसमें next type जिसमें आपको जिसमें आपको 1 ratio 4 से related questions मिलेंगे तो उसमें हम क्या करते हैं उससे related हम questions solve करते हैं तो इसका 11 number question आपकी screen पर है तो प्रशन दिया गया 11 number 6 6 बचकर 24 मिनट पर दोनों सुयों के बीच code अगर हम 6 बचकर 24 मिनट लिखें तो हमें पता है 6 1 जा 6, 6 4 जा 24 यानि कि 1 ratio 4 बन रहा है अभी तक हमने 1 ratio 5 और 1 ratio 6 का पढ़ा है तो इसके लिए आपको एक note लगना पड़ेगा यदि ratio 1 ratio 4 है तो मिनट का 2 गुना answer होगा यानि कि मिनट का 2 गुना कर देंगे तो अब हमारे प जाएगा यानि कि जब घड़ी में 6 बचकर 24 मिनट वहा होगा तो दोनों सुयों के बीच कोड 48 डिग्री का बनेगा अब हम आते हैं next number 12 number question में कहा गया 4 बचकर 16 मिनट पर दोनों सुयों के बीच कोड तो हमें दोनों सुयों के बीच कोड बताना है तो हम क्या करेंगे इसको लेखेंगे 4 रेशियो 16 जब 4 रेशियो 16 लेखेंगे तो मैं पता है 4 1 जा 4 4 जा 16 यानि कि 1 रेशियो 4 आ गया हमारे पास मिनट कितना दिया गया थे 16 यानि कि इसको 16 इंटी 2 करेंगे तो हमारी value कितनी आ जाएगी 32 डिगरी जब 4 बचकर 16 मिनट हुआ होगा घड़ी में तो 32 डिगरी का एंगल बनेगा अब हम आते हैं अपने next question question number 13 13 जो कि आपकी screen पर है देख रहे होंगे 13 number question आपकी screen पर आ चुका है इसमें कहा गया दो बचकर 8 मिनट पर दोनों सुयों के बीच कोड हमें बताना है तो दोनों सुयों के बीच कोड बताने के लिए हमें क्या करना ह इसको लिखना है 2 ratio 8 तो 2 1 जा 2 2 4 जा 8 यानि कि 1 ratio 4 बन गया और हमारे पास मिनट कितना दिया गया 8 यानि कि 8 into 2 is equal to 16 डिगरी जब 2 बचकर 8 मिनट हुआ होगा तो दोनों सुयों के बीच कोड 16 डिगरी का बनेगा यह हमारा right answer आ गया अब हम 14 question पर आते हैं इसमें कहा गया 10 बचकर 40 मिनट पर दोनों सुयों के बीच कोड क्या होगा तो सबसे पहले 10 ratio 40 10 बन जा 10 10 4 जा 40 यानि कि 1 ratio 4 हमारा आ गया अब हमारे पास मिनट के दिया थे 40 यानि कि 40 upon 2 is equal to 20 डिगरी लेकिन हम से क्या कहा गया 1 ratio 4 है तो हमारा हो जाएगा 40 into 2 is equal to 80 मिनट 80 मिनट यानि कि 80 डि दिगरी हमारा राइट आंसर हो जाएगा जब 10 बचकर 40 मिनट होगा तो दोनों सुयों के बीच कोड 80 डिगरी का बनेगा अब हम आते हैं अपने last question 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 number 15 जिसमें कहा गया है पांच बचकर 20 मिनट पर दोनों सुयों के बीच कोड क्या होगा तो हमें इनके बीच कोड बताना ह है तो इसको में लिख सकते हैं 5 रेशियो 20 यानि कि 5 बचकर 20 मिनट होगा तो दोनों सुयों के बीच कोड 40 डिगरी का बनेगा यह हमारा answer हो चुका है तो आज हमने सिखा कि 1 रेशियो 5, 1 रेशियो 6, 1 रेशियो 4 टाइप का अगर हमें कोई question मिलता है time हमको ऐसा मिलता है जि रेशियो 5, 1 रेशियो 4, 1 रेशियो 6 में है तो हम इस trick के माध्य हम से यानि कि जब 1 रेशियो 4 बनेगा तो हम minute का दोगुना कर देंगे और जब 1 रेशियो 5 रेशियो 6 होगा तो minute का आधा हम कर देंगे तो वो हमारा answer हो जाएगा तो आज हमने इस type की question सीखें कल मैं आपके और इस type की कई भी questions आप practice करिए अगर आपको कोई query हो तो आप मुझसे comment box में पूछ सकते हैं और मेरी वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो please वीडियो को like करिए and share करिए thank you class